स्वेदेशी अपनाओ, विदेशी हटाओ, स्वेदेशी अपनाओ और विदेशी हटाओ, क्या है ये अब से सो साल पहले महत्मा गांदी जी ने कहा था स्वेदेशी अपनाओ और विदेशी हटाओ, जी हाँ दोस्तों उस वक्त पर ये खादी के बारे में का गया था, खादी जान लेने चाहिए जो इस वीडियो में आपको पता चलेंगे जी हाँ दोस्तों मैं अब्दुलसादिक चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं पिछले पांच वर्षों में चाइना ने अपने प्रोडक्ट इस परकार लॉंच किया है भारत ने भारत का हरेक नागरी चाइन के प्रोड़क्ट का आदीन हो चुका है जी हाँ दोस्तों सुबा के टूथ प्रश लेकर के रात के यूज़ करने वाले फोन तक हमारे पास चाइनीज प्रोड़क्ट हैं अगर बात की जाए ऐसे चीजों की तो हमारे पास हर चीज चाइना की मिलेगी क्योंकि चाइना के प पेसों से ज्यादा utility परदान कर सकें गरीब लोगों को जी हाँ दोस्तों अगर हमारे पास भी वह टेकनलोजी होती हुए तो हम चाइनीज को क्यों करेंगे हम चाइनीज प्रोड़क्ट क्यों करी देंगे हम अपनी स्वेदेशी अपनाएंगे अगर हमारे पास सस्ती चीज में हमें उतनी यूटिलिटी प्राप्त होती है तो दोस्तों चलिए इसी बात पर टोपिक करते हैं चाइना ने पांच वर्षों में हमारे देश में कम से कम सारे पांच बिलियन डॉलर का निवेश किया है और अगर बात की जाए फडिया यानि फ फिलिप कार्ट, ओला, स्वेगी, जोमेटो और बाईजूस इंडिया में इंवेस्ट कर रखा है जी हाँ दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन इंडस्ट्री या फिर सोशल मीडिया की तो सबसे बड़ा एप सबसे जादा पसंदीदा इंडी भारतियों का एप टिक टिक टोक, एक चालिनीज एप है, इसका भाई इसको हम यूज ना करें तो अच्छा हो सकता है जी हाँ, और अगर इसके बाद बात की जाए ggakनि प्क, यहे एक चैनीज एसके बाद भारत में सबसेफंदीदा गैम, पबजी, सभी अन्यमें непराई इसके लुक निट देव वी मेट बहुत सारे ऐसे एपस हैं किलफेट्री जियो बहुत सारे चाइनिज एप हैं जो हम वाई कोट कर सकते हैं इसके साथ साथ अगर बात की जाए स्मार्ट फोन इंडरस्टी की तो दोस्तों इस्मार्ट फोन इंडरस्टी ने भारत में 70 पर्तिशत मार्किट शेयर पर कंपनी इसके बिखते हैं यही नहीं कि हमहरी सरकार में निर्णे लिया है क्या आथ निरभर बने रहे दोस्तों आत निरभर बनने का मतलब यह नहीं होता कि हम चाइनिज प्रोडक्ट का बाइकोट करें सबसे पहले हमें अपने देश में अपने पास वह टेकनोलोजी डवलप करनी होगी जो हम अपने देश को आत निर्भर बना सके हमारे पास अभी वह टेकनोलोजी नहीं है अगर फिर भी हम चाइनिस प्रोडक्ट का बाइकोट करते हैं और जो अच्छा नहीं लगता, अगर हम खुद चाइनिस फोन यूज करते हैं, या चाइनिस प्रोडक्त यूज करते हैं, और हम दूस्तों को सला दें, कि आप बाइकोट कीजिए, ऐसा कुछ नहीं है, अगर हमें बाइकोट ही करना है, तो सबसे पहले हम करें, फिर बाद में दुनि यहा हमारे हमारे गुष्य करने की सोच सकते हैं अगर हम सवेडेशी अपनाकर विदेशी का त्याग भी करते हैं तो दोस्तों इसे विदेशी हो तो कम नुक्सान हमें जादा नुक्सान है क्योंकि हमारे 39 में सोला स्टार्ट अप में भारतीय स्टार्ट अप में चाइनीज पैसा लगा हुआ जी हां दोस्तों बाइकोट करने से पहले आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्षिन में बताइए अगर बाइकोट करना चाहते तो आपको कुछ देश इतके निये ऐसा करना होगा ऐसी टेकनोलोजी डेवलेप करनी होगी जिससे हमारा देश आगे बढ़ सके और चाइना के अगर आप देख रहे हैं एजुकेशन टेक विडियो थाइंक फूर वाचिंग मैं फूल वीडियो